हेलो दोस्तों नमस्ते स्वागत है आपका मेरे यूटूब चेनल में कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ सबस्वस्त होंगे मस्त होंगे और देखिए यहां बन रही है मेरी मौनिंग की चाय अकल हमारे आए हुए है गेश्ट तो आज मेरा लंच बहुत सुबह बन चुका है ज अब देखिए अब मैं बना रही हूँ डिनर डिनर में मैं बना रही हूँ आठ छोले की सबची और पुड़ी तो इसके लिए मैंने छोले को दिन भर पानी में फूलने के लिए रख दिया था और अब मैंने उसमें नमक डाल कर रख दिया है कुकर में और एक आलू भी डाल तीन से चार चमस्तेल इसमें डाल दिये है खड़े मसाले और अब मैंने डाल दिया है इसमें तीन से चार प्याज को बारिक काट कर और इसे मैं अच्छी तरह से पकने दूंगी प्याज लाल हो गए हैं अब मैं इसमें डाल रही हूं टमाटर और थोड़ा सा नमक इसे भी मैं पकने दूंगी अब इससे मैंने डाल दिया है अद्रक लसुन का पेश्ट इसे भी हम दो मिनट अच्छी तरह से चला कर पका लेंगे मसाला हमारा भून चुका है तो अब मैं इसमें सुखे मसाले डाल रही हूं जिसमें सबसे पहले डाल दिया है लाल मेस्ट पाउडर इसके बाद डाल दिया है हल्दी उसके बाद डाला है मैंने छोले मसाला और धनिया पाउडर और अब इसके बाद मैंने डाल दी हूँ कसूरी मेथी और इसे अच्छी तरह से चला कर पका लेंगे और अब मैंने इसमें डाल दिया है छोले इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और डाल दिया है नामाग और अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम पानी अब इसे ढख कर चार से पाच मिनट पकने देंगे अब देखिए सबजी हमारी रेडी हो चुकी है अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला दो मिनट और पका रही हूँ लाष्ट में और ये देखिए सबजी हो गई है रेडी अब इसके बाद मैं बना रही हूँ पुड़ी इसके लिए मैंने तेल को रख दिया है गरम करने के लिए और आब मैं बना ले रही हूँ पुड़ी एक्चुली में हमारी हाँ आए हुए हैं हमारे हस्बिन की बुवा और फुपा जी तो मैं आज बना रही हूँ लोग लिए डिनर तो बुवा लोग बहुत अच्छी है बहुत प्यार करती है हमें उनके साथ बहुत अच्छा लग रहा है इसी प्रकार में सारी पुड़िया बना रही है यह देखिए पुड़िया मेरी रेड़ी हो चुकी है और अब मैं इसके बाद लगा लूँगी दिनर यह दूसरे दिन का शूट है और बुवा दे रही है बेटी को पैसे और आशिरवाद और बहुत सार प्यार करते हैं आज उनकी जाने की तैयारी हो रही है दोस्तों जब कोई हमारे घर आता है तो हमें बहुत खुशी होती है और जब वो जाते है तो दुख तो होता है यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चेनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेश लोग में तब तक के लिए बाई